नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आज के इस वीडियो में मैं अपने गार्डन का पूरा ओवरव्यू आपको दिखाऊँगी। और जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं, एक तरीके से मैंने आपको दिखाई दिया है, लेकिन मैं सभी प्लांट्स को बहुत ही नज़दीकी से आपको दिखाऊँगी कि मैंने कहाँ कौन से प्लांट लगाए हैं और कौन-कौन से प्लांट मेरे गार्डन में हैं, आपको ये भी मैं इस वीडियो में दिखाऊँगी। हो सकता है ये वीडियो बड़ा हो जाए और मुझे इसे दो पार्ट में बनाना पड़े, तो आप मेरे दोनों पार्ट ज़रूर देखिएगा। और हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियोज़ है जितनी भी जो मैं डालूँगी वो आप तक डायरेक्टली पहुँचती रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सब कुछ दिखाऊँगी, जो हैंगिंग बास्केट है उनमें क्या लगाया है मैं सब कुछ दिखाऊँगी, तो वीडियो पूरा देखिएगा कहाँ कौन से प्लांट्स लगे हैं। तो सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करते हैं, इसी कोने से, और बताती हूँ कि कौन-कौन से प्लांट मेरे गार्डन में लगे हुए हैं। तो एक ओवरव्यू पूरे गार्डन का, उसके बाद मैं बताती हूँ कहाँ कहाँ कौन-कौन से प्लांट लगे हैं। तो सबसे पहले यहाँ से शुरू करते हैं। ये ब्रह्म कमल का प्लांट जो मैंने प्रोपागेट किया है और जिसे अभी मैंने ट्रांसप्लांट किया है, इसका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। इसके पास ये टैंगल्ड हार्ट है जिसकी कंडीशन थोड़ी ख़राब हो रही है, लेकिन काफ़ी अच्छा चल रहा है। ये मदर प्लांट है टैंगल्ड हार्ट का, इसी से मैंने बहुत सारे प्लांट्स बनाए हैं, हैंगिंग बास्केट भी बनाई है और इसे ग्रो बैग्स में भी लगाया हुआ है। बहुत सी जगह तो इसकी कटिंग ऐसी गिर जा रही है और वो अपने आप ही ग्रो हो रहा है, तो बहुत ही हार्डी प्लांट है। कहीं भी आप इसे लगा दें आसानी से ग्रो हो जाता है, चल जाता है। इसके बाद ये यहाँ पर छाँव में मैंने ये वंडरिंग जू रखी है पिंक वाली, क्योंकि मैंने इसे प्रोपोगेट किया था तब से ही यहीं रखी है, मुझे टाइम भी नहीं मिला इसे हैंग करने का। और इसी के पास ये इम्पेशंस के प्लांट है जो कि प्लांट स्पेशली छाँव में ही चलने वाले प्लांट है। वैसे तो ये फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन ये छाँव में बहुत ज़्यादा अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, बस इन्हें ब्राइट लाइट चाहिए, यानी कि इन्हें डायरेक्ट रोशनी में रखें, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखें। और ये यहाँ पर पोल्का डॉट्स के प्लांट्स रखे हैं। और ये यहाँ पर मैंने डहलिया रखा है, देखिए इसमें पाउडरिंग मिल पाउडरिंग मिल्यू करके जो बीमारी होती है उसके इस पे दिखने लगे, हमें इसे धूप में रखना होगा। एक्चुअली इसकी रूट्स डैमेज हो गई थी, इसलिए मैंने इसे शेड में ही रख रखा था। अब मैं इसे पूरी तरह धूप में रख दूंगी कल से। यहाँ पर ये मोगरा का प्लांट रखा है और इसी के पास यहाँ पर कलांचो की कटिंग लगी हुई है, अपराजिता वाइट वाली जो अच्छे से ग्रो हो रही है, जिनके सीड्स लगाए थे मैंने। और ये ग्लैडियस भी अच्छे से चल रहा है। यहाँ पर पत्थर चट्टा है और अजवाइन पत्ता है, एलोवेरा है, एक ट्रे में तीनों लगे हुए हैं। और ये जो मैंने प्लांट बनाए थे, प्लांटर बनाए थे, प्लास्टिक की बॉटल में लगे हुए हैं। ये पोर्चुलका लगी हुई है, येलो, वाइट और ये फिर से वाइट यहाँ पर। और ये टर्टल वाइन लगी हुई है इस बॉटल में यहाँ पर। और इसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैंने अपने गार्डन के लिए कुछ बनाया है, कुछ स्पेशल किया है। और ये यहाँ पर पिंक कलर का परसुलेन, ये देखिए फिर से टैंगल्ड हार्ट कितना अच्छा चलते हुए अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसके बाल बहुत लंबे हो गए हैं। और ये फिर से पोर्चुलका गाजरी कलर का, बहुत ही सुंदर लगता है मुझे ये कलर। और ये देखिए यहाँ पर पॉइंटसेटिया रखा है और ये इस तरीके से दिखती है, ये बॉटल्स यहाँ लगी। पॉइंटसेटिया भी अब धीरे धीरे कलर लेने लगा है, जैसे जैसे ठंड बढ़ रही है वैसे वैसे इनके पत्तों का भी कलर चेंज हो रहा है। तो अभी मैंने इसे शेड में ही रख दिया है, इसे ठंडा मौसम चाहिए, सनलाइट की इसे ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर पुदीना लगा है इसमें गमले में, इसी के पास कड़वा वाला नीम है। और ये यहाँ पर राखी बेल लगाई हुई है, राखी बेल का गमला रखा है। ये रेड वाली राखी बेल वाला है और अब इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, कलियाँ भी बनने लगी हैं। और ये पोर्चुलका और पर्सलेन की मिक्स कटिंग की बास्केट्स हैं जो यहाँ पर हैंग की हुई है। ये पॉट मैंने अभी विंटर प्लांट्स जो वेजिटेबल प्लांट्स होते हैं उनके लिए खाली छोड़ा हुआ है। और ये यहाँ पर गार्डन को एक अलग ही कलर ऐड करने के लिए ये प्लांट यहाँ पर रखा है। ये फिर से राखी बेल आ गई यहाँ पर, वाइट वाली, वाइट कलर की राखी बेल का ये प्लांट है। और इसी के आगे रखा है इन्सुलिन प्लांट, जिसका वीडियो अभी दो दिन पहले ही मैंने शेयर किया है। यहाँ पर कलांचो रखा है, ये रेड कलर का हाइब्रिड कलांचो और ये वाइट वाला हाइब्रिड कलांचो, तीनों पास में ही रखे हैं। और ये फिर से कटिंग कलांचो की जो यहाँ पर रखी है मैंने, धूप के लिए रखा है इसको यहाँ पर। और इसी के पास ये क्लेमेटिस का प्लांट, जिसे स्वीट ऑटम क्लेमेटिस भी कहते हैं, और कितने अच्छे गुच्छों में फूल आते हैं इसके, बहुत ही सुंदर प्लांट है।
और इसी के पास फिर से एक राखी बेल का प्लांट है और ये पोर्चुलका का फ्लावर खिलते हुए पिंक कलर का यहाँ पर बहुत ही सुंदर और ये रेड कलर का हैंगिंग बास्केट में लगा है। और ये यहाँ पर राखी बेल ब्लू वाली जो मेरी सबसे पुरानी राखी बेल है, इस पर इस बार बहुत कम फ्लावरिंग हुई है। तो और ये यहाँ पर मिनी चांदनी का प्लांट है इसी के पास। इसी के पास मैंने ब्लीडिंग हार्ट का भी ये प्लांट यहीं रखा है। जितने भी बेल वाले प्लांट हैं वो मैंने सब सब यहीं रखे हैं ताकि इनको आपस में एक दूसरे से रस्सी से बाँध कर इधर से उधर चढ़ा सके। और इसी के पास ये लालसा का प्लांट है। ये इग्जोरा का प्लांट है और ये बिग साइज़ वाला इग्जोरा है, छोटा वाला नहीं है, ड्वार्फ वाला नहीं है। और ये यहाँ पर प्लूमेरिया नाग चंपा का पौधा और बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग कर रहा है ये भी। और काफ़ी ब्रांचेज आ रही है इसमें भी और गुच्छों में फूल आते हैं, एक बार आते हैं फिर आ, एक दो हफ्ते बाद फिर से आने लग जाते हैं। और ये यहीं पर मैंने अपना पुराना गुलाब रखा है। ये गुलाब की एज हो जाएगी पूरे दो साल का इस विंटर में। और सबसे अच्छी फ्लावरिंग देने वाला अब तक का मेरे पास ये सबसे बेस्ट प्लांट है। ये यहाँ पर मुसांडा का प्लांट है और इसमें भी अब फिर से फ्लावरिंग शुरू हो रही है। और इसी के पास गंधराज का प्लांट रखा हुआ है जो कि अभी डॉर्मेंट है। और यहाँ पर पेंडा फाइकस रखा हुआ है इसी के पास। और ये देखिए, अब आज तो इस वीडियो में मैं आपको इस कोने तक ही दिखा पाऊँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया है। तो I hope आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके आगे मैं आपको कल जानकारी दूँगी। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।